स्नेहाचा सुगंध दरवळला, आनंदाचा सण आला. विनंती आमची परमेश्वराला, सौख्य समृद्धी लाभो तुम्हाला. दिवाळीच्या हार्दिक शुभेच्छा. हेलो, मैं हूं अमरावतीकर उषा धुर्वे और welcome है आपका अपने गा-, चैनल Gardening With Usha पे। तो दीपावली के आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं और शुभेच्छाएं और ढेरों सारी कामनाएं कि भगवान आपकी इच्छाएं सभी की सभी पूरी करे और आप ऐसे ही मेरे साथ बने रहें, ऐसी मैं आशा करती हूँ और भगवान से प्रार्थना भी करती हूँ। तो चलिए, आज है संडे और संडे करते हैं गार्डन ओवरव्यू। तो ये है अडेनियम के फ्लावर। देखिए, दीपावली की शुभेच्छाएं देते हुए इतने सारे और प्यारे प्यारे कलर मेरे गार्डन में खिले हैं। और ये देखिए, ये बहुत ही ब्यूटीफुल और इसके पेटल देखिए, बस आंखों से ये जो फ्लावर है ना, ये हटता ही नहीं, इतना खूबसूरत, इतना ब्यूटीफुल। और ये भी देखिए, ये अभी खिलना बाकी है और ऐसे बहुत सारे अडेनियम अभी खिल रहे हैं। कहते हैं इनका सीज़न, अ, समर में होता है, लेकिन, अ, मुझे नहीं पता था कि विंटर सीज़न में भी ये इतने सारे फ्लावर देते हैं। और हर एक प्लांट पे अगर आप देखेंगे ना, तो इतने सारे पत्ते कम और फ्लावर ज़्यादा। बस ये कुछ नज़ारा है इस, अ, संडे में। और ये देखिए सीड स्पॉट, तो जैसे सब कहते हैं कि इसे बांध के रखना पड़ेगा, नहीं तो इसके सीड्स उड़ जाएंगे। और जो कैटरपिलर थे उसने पूरा सफाया कर दिया है। मेरे सभी प्लांट को देखिए गंजा कर दिया है, सभी पत्ते उसने खा लिए हैं। और ये देखिए बहुत ही डार्क कलर है ये अडेनियम का। और ये भी मैंने कुछ ऑनलाइन परचेज़ किया था और कुछ जो बहुत ब्यूटीफुल आपको प्लांट दिख रहे हैं वो मैंने कुछ स्वाति जी से लिए हैं। और ये देखिए, ये गुलदाउदी अभी खिल भी चुकी है, इतनी जल्दी तो खिलती नहीं। और इस साल ना गुलदाउदी का मेरा जो गार्डन जो सबसे पहले होता था वैसा नहीं होगा, क्योंकि इस साल मैंने कटिंग भी नहीं लगाई थी और सारे प्रॉब्लम ही चल रहे थे। इस वजह से जो भी मैंने मंगवाए ऑनलाइन या कुछ कहाँ कहीं से, तो ये सारे फ्लावर खिले हैं। तो, अ, जो अब तक का नज़ारा था वो शायद अब इस साल नहीं दिखाई देगा, लेकिन फिर भी गुलदाउदी मेरे गार्डन से नहीं जाएगी, आपको तो हमेशा वो कहीं ना कहीं दिखाई देगी। और ये सारे जरबेरा देखिए कितने सारे फ्लावर आए हैं। तो मैंने उन सेलर से बात की है कि अगर ऑनलाइन अगर आप ये, अ, भेजना चाहे तो भेज सकते हैं। तो उन्होंने कहा उनको कुछ आइडिया नहीं है ऑनलाइन भेजने की। और ये सा-, सारे जो देसी जरबेरा है ये आपको मिल सकते हैं और एक तो ये आप सीड से भी लगा सकते हैं और इन्हें डिवाइड करके भी बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। इस साल मुझे ये बनाना था, इनको डिवाइड करना था, लेकिन मैंने सोचा कि चलो इस साल रहने देते हैं, बाद में जब अगले, अ, बारिश में इसे मैं डिवाइड करूँगी। और ये भी देखिए कितना प्यारा कलर है। तो जैसे मैंने कहा था कि मेरे पास जो, अ, हाइब्रिड वैरायटी है वो नहीं, अ, टिक पाती, इस वजह से ये जो है ना, ये बिल्कुल दो सालों से इतने सारे फ्लावर दे रहे हैं और इनको कुछ भी नहीं हुआ है। और ये देखिए आज गुड़हल खिले हैं, ये डार्क रेड कलर है और यहाँ पे है ये पिंक।
देखिए डबल पेटल और ऐसे बहुत सारे और भी खिले हैं और यहाँ पे पिटूनिया ने सबसे पहला फ्लावर दिया है वाइट वाला। और कुछ मैंने तो अभी देखिए गमले में लगा दिए हैं और कुछ लगाना कुछ नहीं, बहुत कुछ लगाना बाकी है। जेरेनियम लगे लगा लिया है कुछ पिटूनिया और कुछ इम्पेशंस। ऐसे मैंने अभी जैसे जैसे पॉट खाली हो रहे हैं तो मैंने क्या किया, रेन लिली को मैंने पॉली बैग में लगाया है और बाकी सारे जितने भी प्लांट है उनको देखिए ऐसे प्लांटर मैंने खाली कर दिए हैं और धीरे धीरे लगाना शुरू है। और दिवाली देखिए दो दिन पहले हमें छुट्टियाँ मिली तो दिवाली की सारी तैयारियाँ इस वजह से ये जो है ना अभी बहुत सारा काम बाकी है। बस आज का ये लक्ष्मी पूजन का अगर दिन हो जाता है तो उसके बाद ये सारी तैयारियाँ करूँगी। और यहाँ पे है ब्रह्म कमल, ये इस पे एक बर्ड्स आई हुई हैं और इसे खिलने में तो आठ दिन तो लग ही जाएँगे। और बाकी भी ब्रह्म कमल के बहुत सारे प्लांट हैं तो इनको एक गमले में अच्छे से मुझे रखना पड़ेगा, कुछ इनको सहारा देना पड़ेगा। और देखती हूँ अब इनका क्या करना है। वो सारी कटिंग जो अभी लग चुकी है तो ये भी आपको कुछ कम दामों में मिल जाएगी जब मैं इसे सेल करूँगी। अभी तो ये बहुत छोटी है तो कुछ पचास पचास के रुपीज़ में ही मिल जाएँगे। ये सारे वाइट ही निकले मेरे यहाँ। यहाँ पे बहुत सारे ब्रह्म कमल के प्लांट लगे हुए हैं, आप देख सकते हैं कि। और यहाँ पे पहला फूल खिला है ऑक्सालिस का, जो मेरे पास अभी कुछ पाँच छः कलर हो गए हैं। तो ये बहुत सारे फैल जाते हैं और बहुत बंचेस में अच्छे लगते हैं। और ये है कुछ पेंटास की कटिंग और यहाँ पे रेन लिली की एक न्यू वैरायटी खिली है। तो ये जो सारे होते हैं ना डबल पेटल, ये बहुत कॉस्टली होती है, तो कुछ ऐसे मैंने ज़्यादा नहीं लिए हैं, कुछ दो दो बल्ब भी हैं। और ये एक और कलर है अडेनियम का, तो देखिए इस पे भी पेटल बहुत खूबसूरत है। और आज देखिए दीपावली के दिन ये दो फ्लावर खिले हैं वाटर लिली के। इस पे हमेशा मैंने दिखाया है हर हफ्ते इस पे फ्लावर होता है और भी कली एक बाकी है, कुछ सात आठ कलियां इसकी निकली हुई थी और अभी ये दो और उसके बाद ये लास्ट। और इसमें अंदर कुछ देखिए ये भी आ गए हैं। तो ऐसे ही वाटर लिली बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं और भी खिलने का इंतज़ार है। पता नहीं अभी खिलेंगी या फरवरी के बाद खिलेंगी, क्योंकि इनका डोरमेंसी पीरियड अभी शुरू हो गया है और धीरे-धीरे इन पे इनके जो पत्ते हैं वो भी गल जाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर एक-एक भी फ्लावर आएगा तो मुझे बहुत खुशी होगी, क्योंकि इतनी राह तो नहीं देख सकती। और यह है पिंक बरलेरिया, जिसे मराठी में काटेकोरांटी कहती है। तो इसके मेरे पास तीन कलर है, वाइट, पिंक और पर्पल, डार्क पर्पल। और इस पर आज बहुत सारे फ्लावर खिले हुए हैं। और ऐसे देखिए यहाँ पे मैंने कुछ रेन लिली जो गमले से लगा निकाल कर इस पॉली बैग में लगाई हुई हैं और इस पर भी देखिए फ्लावर खिलना शुरू हो गया है। और ये डियांथस इसकी मैं पिंच पिंचिंग कर रही हूँ और इस पर बहुत सारे देखिए अभी ब्रांचेस निकल रही हैं और ये सारे जो कलर है ना बहुत यूनिक कलर है। जो कॉमन वाले होते हैं वो वाले डियांथस नहीं है, ये कुछ अलग है। ये मैंने कुछ तीन प्लांट लिए थे ब्लैक डियांथस और उसी में डार्क वैरायटी थी और उसके मैंने सीड्स के लिए लिए थे और उसके सीड्स लगाए हैं और अब मेरे पास अभी थोड़े से बाकी है वैसे। तो ये सारे देखिए यहाँ पे कुछ कटिंग और ये मिस ऑलिव करके जो वैरायटी है आ, इसके देखिए शेप देखिए कितना प्यारा है फ्लावर का। और यह ये है लोटस की कंडीशन, अभी डॉर्मेंसी पीरियड शुरू हो गया है तो ये हमें सिग्नल देते हैं और इस तरह से येलो लीव्स होते हैं। तो जिनके यहाँ ये येलो लीव्स हो रहे हैं तो वो घबराए ना, आपका प्लांट अभी देखिए डॉर्मेंसी पीरियड में जा रहा है, इस वजह से इसके जो पत्ते हैं वो सारे देखिए ऐसे हो जाते हैं। और यहाँ पे रेन लिली तो बिल्कुल खिलते ही जा रहे हैं, जैसे मैंने आपको दिखाया है कुछ ये सारे नीचे का नज़ारा है और इसमें जो वैरायटी है अलग-अलग वो बहुत सारे फ्लावर खिले हैं। तो अभी जो मैंने ऑफ़र रखा था रेन लिली का टेन परसेंट डिस्काउंट और शिपिंग फ्री, तो ऑफ़र ये दो तीन दिन तक और रहेगा, उसके बाद ये ऑफ़र बंद हो जाएगा। और मैंने कुछ न्यू वैरायटीज़ भी मंगवाई है अपने लिए, तो वो भी अपने गार्डन में ऐड करूँगी। ऐसे बहुत सारी वैरायटीज़ और भी मेरे पास हो जाएंगी। तो सेलिंग के लिए इतनी सारी वैरायटी मैंने नहीं निकाली है, क्योंकि कुछ मेरे पास जो है कुछ पाँच है, दो है, तीन है, ऐसे हैं। और जो बहुत ज़्यादा है वो वैरायटी मैं सेल करती हूँ। तो ऐसे आ, कुछ सत्तर या अस्सी ही कैटलॉग पर होंगे, लेकिन मेरे पास डेढ़ सौ भी ज़्यादा कलर है। तो इस तरीके से ये फ्लावर खिलते हैं। और एक बल्ब से देखिए ये पेलिकन है जो बहुत ही खूबसूरत दिखता है और इसके मेरे पास सिर्फ पाँच ही बल्ब है। तो ये बहुत महंगे इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन महंगे होते हैं, इसलिए मैंने सिर्फ खुद के लिए मंगवाए हैं। और आगे देखते हैं फिर क्या होता है। और ऐसे देखिए बहुत सारे फ्लावर अभी खिले हैं। तो जिनको भी लेना है ये ऊपर नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज कर सकते, कृपया कॉल ना करें, मैं किसी भी कॉल का आंसर नहीं दूंगी। तो अगर आपको लेना है तो ऊपर दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और आपको कैटलॉग लिंक मैं भेज दूंगी अगर आपके पास ना हो, और वो सिलेक्ट करके आप मुझे अपने ऑर्डर दे सकते हैं। तो चलिए अब चलते हैं। यहाँ पे ऊपर विंका का एक कलर खिला है, ये ब्लैक कुछ है और ये कॉमन वाला है, ये सिर से मैंने लगाए हुए हैं और इसकी मैंने पिंचिंग करी थी। और ये सारा इंडोर प्लांट, तो यहाँ का देखिए जैसे पहले मेरा जो गार्डन था ना एग्लोनिमा का जो कलेक्शन था वो वैसे ही बन गया है अभी धीरे धीरे, क्योंकि ये सारे दो महीने यहाँ पे नहीं थी तो सब मर गए थे। और ये देखिए ये टेक्सास का प्लांट है जिसपे पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं। तो इसको देखिए मैं अभी पिंच करूंगी क्योंकि इसकी सीधी सीधी ब्रांचेज जो होती है उस पर फ्लावर अच्छे नहीं दिखते हैं, इस वजह से इनको मैं पिंच करूंगी और ये पूरा घना और बुशी हो जाएगा।
तो बस जैसे आपको वक्त मिलता है इसको आप ऐसे पिंचिंग कर दीजिए। और जो स्वाति जी से मैंने स्ट्रॉबेरी के प्लांट लिए थे पाँच, तो ये देखिए अभी अच्छे से चल रहे हैं। इसके इस पे फ्रूट फ्रूट भी आए हुए हैं। ये यहाँ पे तीन तीन फ्रूट आप देख सकते हैं। तो मुझे लगता है बड़े गमले से ज़्यादा अगर छोटे गमले में ही ये लग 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 जाए तो इनकी देखिए ग्रोथ भी अच्छी होती है। और फ्रूट जो है उनको मिट्टी नहीं लगती और पत्ते भी बाहर आ रहे हैं, जैसे मैंने ये वाले देखे। और ये है देखिए पिंक प्रिंसेस, जो बहुत ही खूबसूरत है और इस पर अभी नई ग्रोथ शुरू हो गई है। जब ये ग्रोथ पकड़ लेते हैं ना, बिल्कुल मनी प्लांट की तरह इतनी ज़्यादा बढ़ती है। और बस इसके मेरे पास दो प्लांट है, तो बस इनकी और भी कटिंग बनाऊंगी और बहुत सारे प्लांट बनाने का मेरा ऐसा मैंने कुछ सोचा है, लेकिन देखते हैं। पहले इसकी ग्रोथ देखती हूँ, इसको अच्छे से बढ़ने देती हूँ, बाद में ये सारे बातें सोचेंगे। और ये जो एग्लोनिमा मैंने पिछले हफ्ते लगाए थे, तो देखिए इनको, इनके रूट को मैंने ज़रा भी नहीं छेड़ा और जैसे कि तैसे लगा दिया, तो ये प्लांट भी बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। और इस तरह का ये एग्लोनिमा का कलेक्शन है, ये डार्क रेड, और ये सारे जो मैंने स्वाति जी से लिए हैं, तो इस तरीके का ये है एग्लोनिमा कलेक्शन। तो ये भी मुझे एरिया पूरा अभी अलग से कुछ करना है, अभी सोचा तो है। अभी दिवाली की छुट्टियां हैं तो बहुत सारे काम हो जाएंगे। और ये वेरीगेटेड वाला है फाइकस, और ये पेपरोमिनिया, और ये फिलोडेंड्रम की ही वैरायटी है कुछ।